प्यार के रंग में रंगे सागर और वेदिका मिट गई दूदिया करीबाई दो दिल सोनी टीवी के सीजल पुकार में आ गया है मौसम प्यार का और इस प्यार में डूब गए हैं वेदिका और सागर तब ही तो देखिए चांस पर हो गया है इनका रोमैंस शुरू असल में सागर को ये पता चल गया है कि वेदिका ही जानवी है जिससे वो बचपन से प्यार करता आया है और ऐसे में सागर लुटा रहा है वेदिका उर्फ जानवी पर अपना प्यार और आज तो किसमत भी इन्हें मिलाने पर जुटी हुई है सागर को पता चल गया है कि वेदिका नहीं है ये जानवी है जिससे मैं बचपन से प्यार करता था और फाइनली अब दोनों साथ आ गया बट कही ना कही एक डर है बट कही ना कही एक डर है बट कही जो अभी भी जब रीसेंट कहानी हुई है कि वेदिका के पर जो कलश था वो फेक साबित हुआ है तो अब DNA टेस्ट का वेट हो रहा है तो कही ना कही एक नोविसनेस है गुसा भी है कोयल के प्रती की इतनी अच्छी दोस्ती अब क्या होगा कोयल के रिपोर्ट मेरे रिपोर्ट कैसे बाहर आएंगे कौन जानवी की आइडेंटिटी लेगा अब ये तो अगले एपिसोड म भाई दोनों में प्यार तो बहुत है लेकिन वेदिका थोड़ी परिशान भी है कोयल की वचह से कोयल अपनी जगह बिल्कुल सही है I won't say कोयल is a wrong person या गलत इंसान है कोयल को कुछ misunderstandings हुए और just out of revenge वो ये सारी हरकते कर रही है and she just wants to prove कि वेदिका गलत है वेदिका ने हमारे साथ बहुत गलत किया तो वेदिका को अब गलत प्रूफ करना है इसलिए कोयल वेदिका की identity लेना चाहती है जो है जानवी तो वो अब जानवी मन के इस घर में आती है वो सब को ये प्रूफ करना चाहरी है कि वो जानवी है, हाला कि वो यामी नहीं है, वो किसी को नहीं बता, बट अभी जानवी की जब बात आ रही है, तो वो चाहती है कि वो जानवी की आइटेंटिटी ले सागर से शादी करेगी, जो भी प्रॉब्लम्स होंगी, वो वो फेस करनी पड़ेगी, तो इससे वो खुश हो जाएगी, तो इसलिए वो सब कुछ कर रही है, वेदिका अपसेट, इतनी अच्छी दोस्ती मेरी, इतना सब कुछ सही था, शी विजन एक्सपेक्टिंग कि कोयल ऐसे करेगी, तो वो अब वेदिका और जानवी के पास उसका सागर है, जो उसकी ढाल बन कर खड़ा हुआ है और उसका सहारा भी है, ऐसे में अब देखना होगा कि सागर और वेदिका और जानवी की एक लव स्टोरी कहां तक जाएगी, या कोयल इस लव स्टोरी पर लगाएगी ट्विस्ट का और एक मुंबैसी पूजा निशात के साथ ब्यूरो रिपोर्ट